नमस्कार बहूत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं Grandğlyose Secret धनू रासी वालों हर कोई जीवन में तरक्की करना चाता है हर कोई चाहता है कि उसके कोई दूस्मन ना हुँ जो भी राह में उनके लिए काइटे बीचा हर कोई चाहता है कि जीवन आसानी से सरलता से आगे बढ़ जाए अब धनुबाले होते हैं बिंदास इनके बहुत सारे दुस्मन होते हैं क्योंकि ये सोचे समझे बिना कुछ भी बोल देने की जो आदत है जिसके कारण यहां पर हलांकि सनी जिम्मेदार होता है लेकिन इनके में दुस्मन बढ़ जाते हैं लेकि लेकिन चलिए ओनाइवल एक बात से साजा करें कि कौन से ग्रह आपके दुस्मन हैं क्योंकि इन से बचना बहुत जरूरी है आप एक बड़ बैक्ति भी से बचते हो जाएंगे पर अगर आप कौन इसा गरह आपका दुस्मन है यह जान जाते हैं तो फिर राह आपका मुस्किल नहीं होता राह आसान हो जाता है जीवन संघर्स में कम जाता है बलकि आप खुसियों की तरफ जादा बढ़ते हैं हर कुंडली में सहायक और बाधक गरह होते हैं सहायक और जो बाधक गरह हैं कु लायक होते हैं यानि दुस्मन आम तोर पर कुंडली में समस्या ही देते हैं सिग्रा लेकिन अगर लाब भी दे दे तो यह जीवन में अध्भूत सफलता यहां पर मिल जाएगी तो कुंडली में जो आपके दुस्मन ग्रा है उनको सांत रखकर आप अपने जीवन में परबल नहीं होता क्या करेंगे नमस्यवाय का खुब जब करें सिवजी पर एक लोटा जल नियमीत रूप से अरपीत करें यह तो थी ग्रह की बात लेकिन बैक्ति की बात करें नाम बाले लोगों की बात करें तो वह कौन है बला देखिए सब्सक्राइब किसी भी बैक्ति क कुंडली से जो मित्र है ना उनका विचार पंचम भौ से किया जाता है और एकादस भौ से मित्र के सुभाब के बारे में और तृतिय भौ से मित्र से होने वाले लाभानी के बारे में जाना जाता है अब चुकि परतेख प्रानी किसी ना किसी ग्रह रासी लगने से प्रभा में पांच प्रकार की मित्रता होती है परमित्र मित्र सत्रू अधि सत्रू और ग्रहों की इस्तिती के अनुसार तत्कालिक मैत्री आज हम आपको ब्यक्ति विसेश के बारे में तो बताएंगे ही लेकिन यह भी बताएंगे कि आपकी रासी के सत्रू कौन है सत्रू रासी और उनको कैसे ठीक करें सभी प्रकार की रासियों में भी मैत्री संबंध होते हैं यह आपको मान की चलना चाहिए देखिए कुंडली में प्रथम चतूर्त दुईति पंचम सप्तम एकादस भाव और बुद्ध ग्रह प्रमुकुरूप से मित्रता का कारक होता है और कुंडली का सिधा संबंध ग्रह रासियों और भाव से होता है जो कि आपके जीवन को एक गती देता है आप किधर जाओगे कैसे रहोगे संसार में चंदन को सीतल कहा जाता है लेकिन चंद्रमा चंदन से भी सीतल है यानि अच्छे मित्रों का साथ चंद्रमा और चंदन दोनों की तुलना से अधिक सीतलता देने वाली होती है यानि हर दुख की घड़ी में आपको सांध करेगा आपका सहारा बनेगा अब चुकी हम मित्र पे ही बात कर रहे हैं तो हर बैक्ती किसी ना किसी ग्रह रासी लगने से प्रभावित होता है और जोतिस के अनुसार दो बिभिन जो बैक्ती होते हैं अब चाहे आप प्रेमी प पर आधारीत होता है अब हमारा सरीर पांच तत्तो से बना है बारह रासी के वनाएं और इनहीं में में हैं अगनी-वुमी-वायू और चलर हुई तो यहां पर कुछ रासियां ऐसी होती है जो अगनी-प्षजवी प्रधान होती हैं कुछ रासियां अपने अपने तरीके के गुलने के आदी है तो उसी प्रकार अगर हम आपकी रासी की बात करें तो कुछ रासियां बहुत गंभीर होती है जो तिस कहता है कि एक ही तत्तो की रासी से गहरी मित्रता होती है प्रत्वी जलतत्तो अगनी वायू तत्तो के अच्छी पट्री बैठ लेकिन चुकि हम बात कर रहे हैं कि कैसे आप दोस्तों से लाव ले सकें और कैसे दुस्मनों से बचे रहें देखिए तत्तु के अधार पर ही ब्यक्ति के सुभाव के बारे में या मित्रता के बारे में जाना जाता है या फिर असर होता है यानि हर प्रिथिवी तत्तु के लो यहां पर सास्त्रों में यह कहा गया है कि कुछ गुरहों में नेचरली नसरगी मेत्री होती है और किसी भी ब्यक्ति की जन्म कुंडली में मनुस्य के आचरन सभाब के बारे में उनके नुआंस कुंडली से जाना जाता है अब इस दुनिया में जो मनुस्य है वो भी चित्र है क्योंकि उनके चेहरे पर कुछ और होता है अंदर कुछ और होता है अब मनुसी के अस भाफ को जानना बहुत मुश्किल है क्योंकि यह देखने में बहुत सुन्दर होते हैं पर बड़े कप्टी होते हैं, घबंडी होते हैं इगो बाले होते हैं, गंदगी से भरे होते हैं तो यह चीज़े हैं अब यहां पर जैसे कि प्रेमी प्रेमी का है पती पत्नी है इनके सम्मंद कैसे होंगे तो इसके लिए भी आपको बहुत गहराई में जाना होता है इसलिए तो कुंडली मिलाई जाती है ताकि सोच मिले बिचार मिले अब जो मंगल है पीला रंग सुप चीजों और मंगल से सम मान जाता है और जोति 20 से नहीं होता अब जोतिस कहता है कि दोस्ति को दो thrust में बदलने के लिए पीली रंग का प्रयोग लापकाली होता है तो बैबाई जीवन को बहतर बनाने के लिए पीले रंग लुक्राइब जैसे की हर गर्ह गर्ह के अपने मित्रे श्र्र म豏ते आप जैसे सूरे ग्रह को चंडर्मा मंगर्ल मित्र होते हैं रसी और सनी सुक्र बुद्ध से सुमिता बक्ता का संमंध होता है और इसी प्रकार हम तため वाशियों से देखते हैं कि उनका सम्मन्द किन से है कौन मित्र हैं कौन सत्रू हैं तो आज हम उसी अनुसल आपको बताएंगे कि आपकी रासी से जो जैसे कि मित्रता का प्रमुख भाव एकादस भाव होता है अब जितने अच्छे आपके ये भाव हैं उतने ही अच्छे मजबूती दोस्ती होगी एक जानकारी जो आपको जानना अतियावस्थ है अब हम यह जानते हैं कि अगर आपके लिए कौन सी रासी अच्छी नहीं है कौन से लोग आपको धोखा देंगे कौन से लोग आपके सत्रू होते हैं अब धोखा की बात धोखा देना और विबाह प्रेम समंधों के मामलों में पर स्क्र McConnell को सबस्टनता है यहां तो बीजनस के मामलों में यहां भी यहां आफ넉र ज्टाफ के मामलों में दो रिलेका तो बीजनस जमीन जाइदात के मामलों में दोखा मिलता है, बचने के लिए किया करेंगे, किन से मिलता है, ब्रिसवरासी, कन्यारासी, मकररासी, यह आपको दोखा देंगे ह। प्रोपर्टी का काम करते हैं ध्रूपर करते हैं या पिर दोखा मिली खप स्बाइब मिल रहा है या पिर आपको दुस्मनों को बहुत देर से आता है यह रहा होते हैं कि दूस्मनों को थे आधिन के बाड़ी पर जाती है लेकिन अगर हम आपके बैवाही जीवन की बाद करें की यहां सत्रू कौन है जो आपको रहाल में परिसान्या ही क्रिएट किरेट करते हैं आपके जीवन में देखिए अगर हम बेवाही बात करें तो सुरुवाट और कुम्रासी याद रखिए बिस्वरासी तुला रासी कुम्रासी यहां पर तुला और कुम्रा गया वहां पर धोखा में था कर्णिया और मकर हलांकि कर्णिया रासी से आप विवा कर सकते हैं लेकिन फिर भी यहां धन के मामलों में आपको समल के रहना होगा एक बात मांध के रखेगा लेकिन देखिए बिसा अब तुला और कुम्राशी सत्तुराशी है विवा करने से बचिये अम माल लेते हैं विवा हो गया अब पार्टनर्सिप में धोका के लिए नहीं है लब लाइफ में भी समलके रहिएगा क्योंकि जरोस से ज़्यादा भरोसा किसी पर ना करें कोई बैक्ति आपका सगा नहीं है हर कोई आपका इस्तेमाल कराई आपको समझना होगा मां दुरगा को नियमित रूप से लौंग अर्प करें तो आपके लिए बढ़िया रहेगा और यहां सब कुछ धीरे धीरे अच्छा होता चला जाएगा धन्यबाद हम फिर मिलेंगे